साथियों, ये गणतंत्र दिवस की परेड की तैयारियों के दौरान आपने भी महसूस किया होगा कि हमारा देश कितनी विविधता से भरा हुआ है। अनेकों भाषाएं, अनेकों बोलियां, अलग-अलग खान-पान, कितना कुछ अलग है, लेकिन भारत एक है। भारत यानी कोटि-कोटि सामान्य जन के खून पसीने, आकांक्षाओं और अपेक्षाओं की सामूहिक शक्ति। भारत यानी राज्य अनेक, राष्ट्र एक। भारत यानी समाज अनेक, भाव एक। भारत यानी पंथ अनेक, लक्ष्य एक। भारत यानी रिवाज अनेक, मूल्य एक। भारत यानी भाषाएं अनेक, अभिव्यक्ति एक। भारत यानी रंग अनेक, तिरंगा एक। अगर एक पंक्ति में कहें तो भारत में रास्ते भले ही अलग-अलग हैं, लेकिन गंतव्य एक ही है, मंजिल एक ही है, और ये मंजिल है Ek Bharat Shreshtha Bharat. साथियों, आज Ek Bharat Shreshtha Bharat की ये शाश्वत भावना देश के हर कोने में प्रकट हो रही है, मजबूत हो रही है। आपने भी देखा और सुना भी होगा कि मिजोरम की चार साल की बालिका, उसने वंदे मातरम जब गाया तो सुनने वाले को गर्व से भर देता है। केरल के स्कूल की एक बच्ची जब कठिन परिश्रम से सीखकर एक हिमाचली गीत बड़े परफेक्शन के साथ गाती है तो राष्ट्र की ताकत महसूस होती है। तेलुगु बोलने वाली एक बिटिया जब अपने स्कूल प्रोजेक्ट में बड़े रोचक ढंग से हरियाणवी खान-पान का परिचय देती है तो हमें भारत की श्रेष्ठता के दर्शन होते हैं। साथियों, भारत की इसी ताकत से देश और दुनिया को परिचित करने के लिए Ek Bharat Shreshtha Bharat एक पोर्टल बनाया गया है और आप तब तो डिजिटल जनरेशन वाले हैं तो जरूर वहां जरूर जाइएगा।
इस पोर्टल पर Ek Bharat Shreshtha Bharat जो पोर्टल बनाया है, उस पर जो व्यंजन विधियों का सेक्शन है, उस पर एक हजार से भी अधिक लोगों ने अपने प्रदेश के व्यंजन साझा किए हैं। कभी समय निकालकर आप इस पोर्टल पर को जरूर देखिएगा और परिवार में भी कहिए जरा आज मां बताओ ये, आपको बहुत आनंद आएगा।